To my channel. जैसा कि आपने थंबनेल में देख चुके हैं कि मैं CCC का क्लास ले रहा हूं और उसमें आज मैं आपको बताने वाला हूं ऑपरेटिंग सिस्टम के कुछ भाग, जैसे हमारा डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके बारे में क्या करना है, पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो बिना video को स्किप किए पूरा वीडियो अंत तक देखिए और समझिए कैसे क्वेश्चन एग्जामिनर पूछता है एग्जाम में डॉस कमांड से लेकर। ठीक है, तो चलिए आज हम पढ़ते हैं बेसिक डॉस कमांड। क्या पढ़ते हैं? Basic DOS command. सबसे पहले डॉस होता क्या है? डॉस एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ठीक है, ठीक, जो किस बेस पे काम करता है? CUI based. क्या करता है? CUI based. CUI का पूरा नाम होता है कैरेक्टर यूजर इंटरफेस। ठीक है, जो हमारा CUI based operating system होता है वो किस पे काम करता है? कैरेक्टर यूजर इंटरफेस पे काम करता है। ठीक है ना। तो देखिए इसके अंदर बहुत सारे कमांड आते हैं, बस मैं उस कमांड को आपको बताऊंगा जो कमांड एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं और वो इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए, CCC के एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें से 4-5 मैं ऐसे बताऊंगा जो मोस्टली वो पूछा जाता है हर बार। ठीक, अब देखिए CLS, ये लिखा हुआ है CLS, इसको कहते हैं क्लियर। क्लियर मीन्स होता है, ठीक, CLS मतलब होता है क्लियर। ठीक, इस कमांड का प्रयोग हम क्या करते हैं? To clear your screen. क्या करते हैं? To clear your screen. Suppose that अगर हम डॉस कमांड पे काम कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए मैं अगर डॉस यहाँ पे करता हूँ, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे मैं लिख के यहाँ से सर्च बार में यहाँ पे रन लिख के, रन लिखते हैं, ठीक है, रन को ओपन करने के बाद, ठीक, यहाँ पे लिखेंगे CMD। यहाँ पे देखिए मैं टाइप करता हूँ CMD, CMD command type करके इंटर करेंगे तो एक बॉक्स खुलेगा, विंडो खुलेगा, बॉक्स या विंडो। ठीक, तो यहीं पे मैं आपको साइड में इसको कॉर्नर में करके आपको समझा रहा हूँ कौन कौन से कमांड का मैं यूज कर रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे मैं कमांड का यूज कर रहा हूँ। ठीक, अब देखो सपोज that मुझे एक फोल्डर बनाना है, ठीक है ना, फोल्डर बनाना है और या इसे क्लियर ही करना है। ठीक, तो अगर क्लियर करना हो तो क्या करना पड़ेगा, हमें एक कमांड देना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, CLS, ये जो कमांड देख रहे हो आप यहाँ पे, ये जो कमांड है उसी का हम यहाँ पे प्रयोग कर रहे हैं। और क्या करेंगे, जैसे इंटर करेंगे वो पूरा विंडो क्लियर हो जाएगा। देखिए ऊपर का सारा क्लियर हो गया। ठीक है ना, तो इस कमांड का प्रयोग हम ऐसे करके सारे कमांड का प्रयोग हम क्या करेंगे, CMD पे जाकर करेंगे। तो I hope आप यहाँ जाके आसानी से कर सकते हो। अब इसको मैं बार बार नहीं बताऊंगा, आप यहाँ जाके काम कर लेना। ठीक है, चलो उसके बाद देखिए DIR। अब ये कमांड हम क्लियर कर सकते हैं। क्लियर करने के बाद स्क्रीन मेरा जब क्लियर हो जाए तो उसके बाद कैसे हम काम करेंगे। सबसे पहले किसी भी सिस्टम की डायरेक्टरी चेक करना, यानी जो डॉस की यानी डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम की जो डायरेक्टरीज है उसको चेक कैसे किया जाता है, तो हम dir command का प्रयोग करते हैं। किस कमांड का प्रयोग करते हैं? dir command का। चलिए यहाँ करके मैं दिखा देता हूँ। dir command का प्रयोग करते हैं और इंटर करते हैं। देखिए यहाँ पे ये डायरेक्टरी दिखा रहा है एंड्रॉयड, ये जो भी चीज़ है 3D object, ठीक, यानी जो हमारे सिस्टम में ये डायरेक्टरी है यहाँ पे जो शो करता है स्टार्ट बटन में, वही सारी चीज़ हमें क्या हो रहा है यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है ना। I hope आपको यहाँ तक समझ आया होगा। फिर से हम आगे हटते हैं और इसको क्या करते हैं, क्लियर कमांड से इसको क्लियर कर देते हैं। यहाँ पे करते भी रहना है काम ताकि आपको समझ आते रहे, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। CLS दबा के इंटर कर देते हैं, वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब इसको हटा देते हैं यहाँ से। तो I hope आप समझ गए कि डॉस कमांड का प्रयोग कहाँ, डॉस बोल रहे हैं, DIR command का प्रयोग क्या करते हैं, display your all DOS directory, ठीक। अब देखिए DIR switches, switch means क्या होता है, बदलना, यानी हम डायरेक्टरी को यहाँ से बदलने का भी काम कर सकते हैं, ठीक है, और डायरेक्टरी का डिटेल्स भी यहाँ पूरी तरीके से देख सकते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगले पॉइंट चलते हैं। ये देखिए P का प्रयोग हम इस कमांड में क्या करते हैं, pause after the each screen full of information. W का use use wide list format, यानी वाइड रूप में इसको देखने का काम करता है। A का प्रयोग display file with specific attribute, उसका एट्रीब्यूट के साथ हम स्पेसिफाइड करते हैं वो कहाँ पर पाई जाती है, ठीक है। D directory, R directory, जो भी से वो डायरेक्टरी हम यहाँ से चेक कर सकते हैं, जो दिया हुआ है आप यहाँ से देख सकते हो, ठीक। जो मेन मेन है मैं वो बता रहा हूँ, मैंने आपको दो चीज़ बताया, CLS DIR, जो दो चार वो इंपॉर्टेंट था, ठीक है। अब देखिए इसके बाद होता है MD और MKDIR। MD और MKDIR, ये जो दो कमांड है ना, मोस्टली इंपॉर्टेंट कमांड हम इसको मानते हैं, ठीक। इससे हम क्या करते हैं, क्रिएट ए डायरेक्टरी, यानी हम एक न्यू डायरेक्टरी बनाने का काम करते हैं, ठीक है। हम इसे क्या करते हैं, एक न्यू डायरेक्टरी बनाने का काम करते हैं। जैसे मान लीजिए कोई हम फोल्डर बनाते हैं, वैसे ही हम इससे MD या MKDIR से हम क्या करते हैं, एक फोल्डर बना सकते हैं। जैसे देखो यहाँ पे प्रेमसागर गुप्ता है, इसके अंतर्गत मैं चाहूँ तो एक फोल्डर बना सकता हूँ, श्याम नाम से, मोहन नाम से, जो भी है वैसे करके हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक फोल्डर बना सकते हैं। तो आप यहाँ से कैसे बनाओगे, सबसे पहले लिखोगे MD, ठीक, मान लीजिए मोहन, MOHAN, Mohan लिखे, इंटर जब करते हैं तो बन गया। फिर से हम इसको क्या करते हैं, इसको क्रिएट करने के लिए CD command का उपयोग करते हैं और यही मोहन यहाँ पे लिख के इंटर जैसे करेंगे क्या होगा, ये देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ये मोहन नाम का एक बन गया है, ठीक। इसको चेक भी कर सकते हो आप, सी ड्राइव के यूजर के प्रेमसागर गुप्ता के अंतर्गत जाओगे तो ये आपको मिल जाएगा, मोहन नाम का बना हुआ है ये चीज़, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक समझ आया। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं, अगला देखते हैं क्या है। देखिए ये चीज़ आप याद रखिएगा, ये चीज़ इंपॉर्टेंट बनता है सारे एग्जाम के लिए, जो अभी मैं बताने जा रहा हूँ वो हमारे डॉस कमांड में Colon, semi colon, slash, space, greater than, less than, question mark, asterisk या स्टार बोलते हैं इसको, पीरियड्स, डॉलर, क्यूटोस, एपोस्ट्रोफी और पाई या साइन। इन सब चीज़ों का प्रयोग डॉस में नहीं होता है। ये चीज़ आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखना है, इन सब का चीज़ प्रयोग डॉस में नहीं होता है, ठीक। Character are reserved and can not be used in a MS DOS environment. I hope आपको यहाँ तक समझ। अगर इसमें से कोई भी कैरेक्टर दे देता है तो आप सीधे उसका आंसर क्या करेंगे, इनमें से कोई नहीं आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अगला, अब देखते हैं, ठीक। अगर हम कोई डायरेक्टरी बनाए हैं, मान लीजिए कोई हमने फोल्डर वहां बनाया था, उसको रिमूव, पहले तो हमने क्रिएट करना सिखाया था, अब फिर से रिमूव करना, ठीक। तो आरडी जो कमांड होता है ना, उससे, या RD RMDIR ये जो कमांड होता है, इससे बनाए गए डायरेक्टरी को रिमूव करते हैं, ठीक है ना, रिमूव कर सकते हैं। जैसे हमने बनाया था वैसे यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। देखिए जैसे हम यहाँ से लिख देते हैं RD Mohan, inter करेंगे तो ये हट जाएगा, ठीक है ना। ऐसे करके हटाना है आपको, बात आप समझिएगा, ठीक। तो ऐसे करके आप क्या कर सकते हो, हटा सकते हो। ये RD का यूज करते हैं, ठीक है। CD का यूज हमने आपको बता दिया, CD का यूज कैसे करते हैं, और CHDIR चाहे इसका यूज करिए चाहे ये, दोनों एक ही सिंपल होता है, ठीक है। MD करने के बाद CD का यूज हम ऐसे ही करेंगे। अब देखिए CD backslash, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है। इससे हम किसी भी लोकेशन को चेंज करने का काम कर रहे हैं, डायरेक्टरी को चेंज करने का काम करते हैं। जैसे आप देख रहे हो मैं C drive में काम कर रहा हूँ, ठीक है ना। अगर मैं चाहूँ F drive में जाना तो F लगा के डबल कोलिन लगा देंगे ना, तो ये क्या होगा, F drive में चला जाएगा। देखिए F में आ गया, ठीक है। या CD back slash लगा देंगे तब भी ये क्या होगा, बैक चला जाएगा। बात समझे, यानी एक कदम ये क्या करता है, हमको पीछे ले जाता है, CD back slash. I hope आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा, ठीक है ना। बैक टू मेन C, ठीक। अब देखिए अब CD double point लगा देंगे या डबल बिंदी लगाएंगे तो ये क्या करता है, एक स्टेप को मूव कराता है, मूव वन लेवल अप, यानी एक लेवल आगे आपको क्या करता है, ये लेकर जाता है, ठीक। और ये लगाने से बैक स्लैश लगाने से एक लेवल वो पीछे ले जाता है। ये चीज आपको दिमाग में बैठा के चलना है, ठीक। अब देखिए डेल ट्री, ये जो कमांड है डेल ट्री, ये हम कमांड का यूज तब करते हैं जब हमें क्या करना होता है, डायरेक्टरी और सब डायरेक्टरी ये दोनों को रिमूव करना होता है। डायरेक्टरी व सब डायरेक्टरी को रिमूव करने के लिए हम डेल ट्री कमांड का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं, ठीक है। आप इसका यूज करके आप देख सकते हो, जो किसमें केवल डॉस में काम करता है, विंडो 9X में काम करता है। ये चीज आपको याद रखना होगा, ठीक है। RDS का यूज ज्यादा नहीं होता है, ठीक। ट्री जो हमारा कमांड होता है ये इंपॉर्टेंट होता है। हम क्या करते हैं, ये जो ट्री कमांड होता है ना, इसके जरिए हमारे जितने हमारे फाइल्स, फोल्डर, लोकेशंस जहाँ भी हैं उसको हम पूरा क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो इसको क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए एफ ड्राइव में अगर हमें देखना है तो ट्री कमांड का यूज करके इंटर जैसे करेंगे तो इसके अंतर्गत जितना चीज आएगा वो सब दिखाएगा। देखिए ये F drive के अंतर्गत ये दिखा रहा है क्या क्या चीज़ें हमारा है, ठीक है ना। ऐसे करके आप क्या कर सकते हो, उसे देख सकते हो। यहाँ तक आपको समझ आएगा ये जो भी चीज़ें मेरा यहाँ पे आपको शो कर रहा है हमारे सिस्टम में क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक। तो ये F drive का F drive tree command का यूज किए हैं, ठीक। तो ये बात है, ठीक, यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। फिर से है डेट। डेट को हम क्या करते हैं, इस डेट कमांड का अगर यूज करते हैं तो हम अपने सिस्टम के डेट को यहाँ से देख सकते हैं और उसके टाइम को सेट भी कर सकते हैं, यानी उसको चेंज भी कर सकते हैं। ठीक काम उसे टाइम कमांड का होता है, हम टाइम का यूज करके हम अपने टाइम को क्या कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं टाइम कमांड का यूज करके। जैसे आपको हम दिखा दे रहे हैं, यहाँ पर हमने देखिए नीचे आते हैं, जितना सारा है बहुत सारा हमने खोल दिया। यहाँ पर मैं टाइम कमांड का यूज करते हैं, ठीक है ना, टाइम, ठीक है। जैसे इंटर करेंगे यहाँ पे टाइम दिखाएगा, देखिए दिखा रहा है 9:43 34 8, 9:43 34 सेकेंड और ये मिली सेकेंड दिखा रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब न्यू टाइम सेट करके आप वहाँ से हटा भी सकते हो उस टाइम को, ठीक। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कैसे क्या करना है, आप ये काम सब कर सकते हो आप खुद ही, ठीक। ये सब इंपॉर्टेंट है, बस आपको कमांड याद रखना है कैसे कैसे यूज करना है बस। अब देखिए ये जो हमारा वर्क कमांड होता है, इससे हम क्या करते हैं, सिस्टम की वर्जन चेक करते हैं, ठीक है ना। Display what version DOS your running, यानी किस वर्जन से हमारे ये डॉस क्या कर रहा है, रनिंग कर रहा है, ठीक। वोल कमांड का यूज तब करते हैं जब हमें क्या करना है, अपने डिस्क का वॉल्यूम देखना होता है, कितना हमारा वॉल्यूम लेवल है, यानी कितना वो भरा हुआ है कितना नहीं भरा हुआ है, ठीक है। ये सब चीजें हम क्या करते हैं, वोल कमांड से यूज करते हैं, ठीक। लेवल, देखिए लेवल कमांड का यूज करके हम किसी भी डायरेक्टरी का नाम चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो दिया change the level of your volume, ठीक है ना। लेवल कमांड का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। अब आता है फॉर्मेट। फॉर्मेट कमांड का यूज करके, ठीक है ना, जो हमारा फॉर डिस्क में जो भी फाइल्स फोल्डर यानी जो भी चीज़ होते हैं, सेक्टर्स होते हैं, हम उसको चेंज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, फॉर्मेट कर सकते हैं, यानी बहुत काम इससे कर सकते हैं। तो आप इससे इस फॉर्मेट कमांड का यूज कर सकते हो, आप यूज कर लेना इसे अपने सिस्टम में, ठीक। फिर से हम अगला बताते हैं जो जो इंपॉर्टेंट है बस उसको लेकर चलते हैं, आपको सारे जानने की जरूरत नहीं, जो एग्जाम में पूछता है बस वो एग्जाम्पल है, ठीक है। अब देखिए टेक्स्ट एडिटर का अगर प्रयोग कर रहे हैं, जैसे टेक्स्ट एडिटर हमारा क्या होता है, नोटपैड होता है ना। नोटपैड का अगर प्रयोग करें उसमें कोई गलती वलती हुआ तो हम एडिट कमांड का प्रयोग करके उसमें एडिटिंग कर सकते हैं। एडिट लिख के बैकस्लैश लगाएंगे, उसके आगे क्या हमें करना है वो लिखेंगे, वो क्या होगा, एडिट कर देगा, ठीक है ना। आप ऐसे एडिट कमांड का प्रयोग कर सकते हो, ठीक। फिर से कॉपी, आप कॉपी कर सकते हो किसी भी फाइल्स फोल्डर को, यानी जो भी चीज़ हमारे डायरेक्टरी जो भी सेव करना है उसको हम क्या कर सकते हैं, एक लोकेशन से दूसरे लोकेशन में भेजने के लिए हम क्या करेंगे, उसको कॉपी कर सकते हैं, ठीक। फिर से हम नीचे आते हैं, मूव करना, एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं, कॉपी से उसको डुप्लीकेट बनाते हैं और मूव से क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह उसको भेज देते हैं, ठीक है ना। तो ये मूव का काम होता है, ठीक है। तो आप इस मूव कमांड का प्रयोग कर सकते हो। ऐसे ही करके डेल कमांड का प्रयोग कर सकते हो, ठीक है ना। इससे डेल कमांड का प्रयोग करोगे, ठीक, तो आप डेल में डिलीट भी कर सकते हो और इरेज का भी प्रयोग कर सकते हो, या सिंपल डेल का प्रयोग करके आप डिलीट इरेज the files, यानी फाइल को क्या कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, इरेज कर सकते हो, ठीक है ना। ये चीज याद रहे आपको, ठीक।
अगला रीनेम, ये रीनेम के लिए अगर फाइल को फोल्डर को रीनेम करना है तो क्या करना है आपको, रेन कमांड का प्रयोग करना है, ठीक है ना। रेन कमांड का प्रयोग करके आप किसी फाइल फोल्डर को रीनेम कर सकते हो, जो इंपॉर्टेंट है मैं बस आपको वही बता रहा हूँ, ठीक है ना। अब देखिए डिस्क कॉपी, ये डिस्क कॉपी कमांड बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ये क्या करता है, किसी भी सोर्स को, डिस्क के सोर्स को और उसके टारगेट को क्या करता है, कॉपी कर लेता है, ठीक है ना। तो उससे अगर शीर्ष के हमें क्या करना है, सोर्स को कॉपी करना है तो हम क्या करेंगे, डिस्क कॉपी का उपयोग करेंगे और उससे हम कॉपी काम कर लेंगे, ठीक है ना। ये सारी चीज़ हमारे क्या होता है, इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक। ऐसे ही हमें अगर एट्रीब्यूट जांचना है तो हमें एट्रीब्यूट के लिए एट्रीब का कमांड का प्रयोग करना है, ठीक है ना। ऐसे करके हम क्या कर सकते हैं, बहुत सारा कमांड है इसमें, सारा यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। ये सारा कमांड है, ये कंट्रोल प्रोटोकॉल के लिए ये सब चीज़ हम यूज नहीं करेंगे, जो हमारा इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए बस उतना ही काफ़ी है, ठीक है। तो अब तक मैंने जितना आपको बताया वो सारा बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे किसके लिए, ccc examination के लिए। उससे बाहर का क्वेश्चन कोई नहीं पूछता है, ठीक है ना। तो जितना हमने बताया I hope आपको वो समझ आ गया होगा। अगर समझ आता है तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। मिलते हैं अगले video में ऐसी इन्फॉर्मेटिव नॉलेज के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।